Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Nothing Phone 2A Plus Android Mobile Phone में आप अपने Mobile Phone में डेवलेपर मोड को इनेबल कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में जान करी देने वालों तो चलिए वीडियो का में स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले Mobile Phone का सैटिंग का पेज ओपन करना है इसमें आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको अबाउट Phone का यह ओप्शन है इसे टैप कर लेना है अब दिखे इस पेज में आपको सबसे ओपर यह Nothing OS का यह ओप्शन टैप करना है अब इस पेज में आपको यह Build Number का जो ओप्शन है इसके ओपर आपको साथ बार टैप करना है साथ बार एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ तो जैसे आप साथ बार टैप करेंगे तो आपके Mobile Phone का Screen Lock सामने आ जाएगा तो Screen Lock जैसे ही आप Enter करेंगे तो आपका जो है इस पेज में नीचे लिखा हुआ आ जाता है You are now a developer इस तरीके से आप अपने Mobile Phone की Developer Mode सेटिंग को आपना Enable कर सकते है देखे दोस्तों जैसे Developer Mode जो है Enable होता है तो आपके Mobile Phone में Developer Option नाम की एक सेटिंग जो है वो दिखाई देने लगती है कहां पे देखे आपको Back Page पे जाना है इसके भी Back Page पे जाना है तो आपने इस Starting में जो About Phone का Option सेलेक्ट किया था ना इसी पेज में आपको सबसो उपर है System, System पे Tap करना है आप देखे इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको developer option ये setting आपको दिखाई देने लगती है आपके phone में तो इसे आप Tap करेंगे ना तो इस वाले पेज में आपको काफे सारे setting आपको मिलती है इन सभी का आप यूज कर सकते हैं इसमें तो इस तरीके से आप अपने mobile phone के download mode को इनेवल कर सकते हैं ठीक है